अज़ाइब दोस्तों नमस्कार स्वागत है आप सभी का एक्जाम गुरू जी के वीडियो में आज हम ये क्लास स्टार्ट कर रहे हैं जिसमें हम मद्यप्रदेश की सबसे पहले यूनिट नमबर एक की आज हम चर्चा करेंगे और इसमें हम 100 कोश्यन की चर्चा करेंगे ये आपका यूनिट वाइस टेस्ट है जिस परकार से आपके सलेवस में यूनिट नमबर वन में मद्यप्रदेश का संस्कृति शाहत और इतिहास की चर्चा की गई है तो आज की क्लास में हम कबर करने वाले हैं मद्यप्रदेश का इतिहास संस्कृति और साहत्य से पूछे जाने वाले करीब सो अति महत्यपूर प्रश्णों की चर्चा हम क्लास में कर रहे हैं गुड इवनिंग एवरिवान गुड इवनिंग चले आ गए हैं जबी लोग चले तो स्टार्ट करते हैं क्लास और सभी मित्र वीडियो को सभी मित्रों तक शेर करें और इसी के एकॉर्डिंग फिर हमारी अगली क्लास आएगी जो की आपकी यूनिट नंबर टू कबर करेंगे फिर यूनिट नंबर थरी कबर करेंगे यूनिट पोर यूनिट फाइब तो मद्र प्रदेष की तीनों यूनिट आपकी कबर हो जाएंगी और जिन वच्चों को यह कमेंट आ हो थे कि हमारे करल अपका कबर होगा परियावरण भी आपका कबर होगा सारी चीजें आपकी कबर हो जाएंगे start करते हैं class चलिए राजा रागहो जी आनंद रहें खुश रहें आप लोग कि चलिए तुस्ट चलिए पहले number के question की चर्चा करते हैं पहले हमारा question देखिए सबसे पहले पढ़ लीजिये question ठीक है उसके पहले आपको बता दें थोड़ा सा अपडेट देना चाहेंगे हम कि जो लोग बच्चे बोल रहे थे कि अभी तक जो test series है वो complete नहीं हुई है तो test series आपकी पूरी complete है और करीब 4-5 test ऐसे हैं जो अभी translate नहीं हुए हैं वो बहुत जल्द हो जाएंगे 2-3 दिन के अंदर सारी test series translate होगी एक-एक question आपका check कर लिया गया है कोई question उसमें गलत नहीं रहेगा 2 दिन के अंदर कोई question गलत नहीं रहेगा 5-7 test और check करने बागी रहे गए हैं तो जिन्होंने अभी तक test series जोएंगे नहीं की है 499 में available है और दिये गए नंबरों पर आप संपर करके test series जो है join कर सकते हैं इसी के साथ हमारा पहला question screen पर है आपकी और answer दीजिए सबसे पहले हमने पूछा है कौन सा युग्म आ संगत है जो की उनसे email नहीं खाता है जल्दी से answer लगाईए आप लोग जैहंद नेहा सेंसाहब जैहिन जैहिन दोस्तों जैहिन सर पेपर के बाद मत करो पेपर के बाद नहीं दो दिन का और समय चाहिए दो दिन में आपके English translation में समय लग रहा है बाकि कोई दिक्कत में जल्दी से बताईए देखिए सफी कुरैशी की बात करें तो मॉला ना बरकत उल्ला की बात करें तो इन हो ने केंद्रिय मंत्री के रूप में कार नहीं किया क्योंकि 1864 में इनका जनम हुआ 1927 में इनका दिहान्त हो गया अरफात ये एक करांतिकारी थे और एक गदर पायटिक और में रीडर के रूप में इनको माना जाता है 1988 में भोपाल विश्व विध्यालाय का नाम बदल करके इनके नाम पर रख दिया गया तो यह हमारे क्या हो जाएंगे असंगत हो जाएंगे यह केंद्रिय मंत्री नहीं रहे हैं बाकी द्वारिका पिशाद मिस्रा जो थे इन्होंने सर तालिस्मेन की यह पत्रिका आई थी और असलम सेरखां हौकी के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं आप लोग समझते ही होंगे तो अपना अंसर होगा बी नंबर चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रस्न है आपके सामने की कबीर सम्मान से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन है कबीर सम्मान चुकि कबीर जो है जुलाहा प्रजाती के थे बानण रसीम उनका जनम हुआ था इनके सम्मान में मद्दप्रदेश शरकार के संस्कृति मंत्रा लेने उन्नीश्यो 85-86 में एक क्या किया था तो एक अच्छा सा पुरोसकार इनके नाम पर दिया जाता है और वो पुरोसकार इस में से कौन व्यक्ति को नहीं मिला है समिसेर बहादर सौरी सबसे पहले किश व्यक्ति को मिला है प्रशन ध्यान से पढ़ना गलत मत कर देना दिख नहीं रहा है क्या नहीं देख रहा है आपको बदाईए अच्छा कबीर सम्मान से सम्मानित प्रथम व्यक्ति कौन थे ये नहीं देख रहा था समसेर बहादर गोपाल कृष्ण रमाकांत या इनमें से कोई नहीं तो सबसे पहले थे आपके 1986 सतासी में जब इसकी स्थापना हुई तो 1986 में सबसे पहले गोपाल कृष्ण नाम के व्यक्ति को ये सम्मान जो है दिया गया था आगे बढ़ते हैं बीर संकर साहर रगुनात साहर राष्टिय सम्मान के प्रथम प्राप्त करता कौन थे थोड़ा साइड से खड़े हो जाईए सर ओके चली जी हां प्रश्ण पूछ के साइड से खड़े हो गए हैं देखिए बीर संकर साहर रगुनात साहर राष्टिय सम्मान के प्रथम प्राप्त करता कौन थे तो 2008 में मदप्रदे सरकार ने आदिवासियों के चेत्र में उनके निर्त उनकी संस्कृति के बारे में महतपूर योगदान देने वाले लोगों को कुछ पुरुसकार देने की घोशना की थी जिसमें से एक आपका वीर संकर साहर रगुनात साहर राष्टिय पुरुसकार है एक रानी दुरगाबती पुरुंसकार था और एक ठककर बापा पुरुसकार भी था बाद में 2010 में एक और प्रोस्कार दिया गया ठीक है जो आपका एक विश्णू विश्णू साहे के नाम पर दिया जाता है ठीक है तो जल्दी से आंसर लगा ये फटक से क्या होगा इसमें से इसमें आपका होगा कौन सा अंसर तो इसमें होगा किन काम किन फाम सी नोग किन रह और ये व्यक्ति मेगाले की थे इनको सबसे पहले ये सम्मान जो है 2008 में दिया गया वीडियो की लिंक को सभी मित्रों तक शेयर कर दो ताकि जादा से जादा आपके मित्र इस क्लास से जुड़ें और क्लास को देख पाएं आगे बढ़ते हैं मध्य प्रदेश में लता मंगेशकर पुरुसकार की शुरुवात कब हुई परशन ऐसा है लता मंगेशकर पुरुसकार की शुरुवात कब हुई ध्यान दीजिए लता मंगेशकर पुरुसकार सिर्फ एक मात्र ऐसा पुरुसकार है जो किसी जीवित व्यक ना की गई थी चलिए दिलीब चौधरी जी आंसर लगाते चलिए सी नंबर लगाया वेरी गुड मद्द प्रदेश की बिरांगना रानी दुर्गाबती राष्ट्य सम्मान प्राप्त करने वाली प्रथम प्राप्त करता कौन है ये भी जैसे संकर साहर रगुनात साहर ये पुरुसकार भी श्टार्ट हुआ था रानी दुर्गाबती जी के नाम पर तो सबसे पहले किनको दिया गया तो इसमें है आपकी रोज केर केटा राइट आंसर क्या हो जाएगा रोज केर केटा चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला प्रशन है महत्मा गांधी केत्रों में जिनकी बात कर रहे थे वो आपके कौन-कौन थे तो ठककर बापा पुरुसकार हो या रानी दुर्गाबती हो या संकर्शाह पुरुसकार हो सब में एक-एक लाक रुपे दिये जाते हैं जबकि जो टंटईया भील पुरुसकार है ये आपका आदिवासियों की संस्कृति के संबंद में किसी अन्य व्यक्ति को नहीं दिया जाता है तंटईया भील पुरुसकार केबल आदिवासियों के ऐसे युवा व्यक्ति को दिया जाता है जिसने अपनी समाज के लिए कुछ काम किया हो उसमें एक लाक रुपे जो है दिये जाते हैं महत्मा गजानन माधव मुक्तिवोध फैलोसिफ किस छेत्र में प्रधान की जाती है तो गजानन माधव मुक्तिवोध कौन व्यक्ति थे और इन्होंने क्या काम किया है यदि आपको पता होगा तो आप जरूर लगा पाएंगे इनके नाम पर मद्वदे सरकार में एक पीठ भी हापित है किस विश्व विद्याला में है वो भी आप कमेंट करके आंसर दीजिए सर आप कोश्यन बोलकर एक साइट जी हां मैं कोश्यन बोलकर एक साइट खड़े हो जाता हूं तो गजानन माधव मुक्तिवोध फैलोसिफ जो है गजानन माधव मुक्तिवोध के नाम से द किया गया था तो यह जो महत्मा गांदी सम्मान है उन्नीस सो पंचानवे चैन्वे में स्थापित होने के बाद सबसे पहले किसे दिया गया था तो यह कस्तूरवा गांदी समारक्ट रश्ट जो की इन दौर में मौझूद है उस संस्था को यह जो है सम्मान दिया गया था चल सिसंफांट आपको पटा है तिलिशी सम्मान कव सथापिथ हुआ था तो तुलिशी सम्मान जो है या आपका 1984 में सथापिथ हुआ ठीक है 1983-84मे सथापित हुआ था इसमें भी 2,000,000 रुपफिर दिये जाते हैं लोग रंग कर्म इत्यादी विध्या में ये दिया जाता है और सबसे पहले 83 84 में दो लोगों को दिया गया था हरी जी केशब जी और गिरी राज प्रसाद अर्थात हमारा आंसर होगा सी नंबर उप्त दोनों व्यक्तियों चलिए सत्यम सींग आंसर देते चलो सबी लोग दे रहे हैं चलिए 1983 आपने दिया है ओके आगे बढ़ते हैं आदिवासियों के विकास हेतु कार करने वाली संस्था को कौन सा पुरुसकार प्रदान किया जाता है तो आदिवासियों की विकास के लिए तुलसी सम्मान कबीर सम कर बापा और टंटेया भील ये चार पुरुसकार स्पेसली याद रखना मद्प्रदेश से संबंदित तो रानी दुरगाबतिया आपका दिया जाता है बुंदेला बिद्रोह के दोरान अंग्रेजों का साथ देने बाले रतन सींग किस रियासत के राजा थे जल्दी से बत बिकार जताया था इनकी रियासत पर और इनकी चाचा कहां के थे जैदपुर रियासत के राजा परिछित जो थे इनके चाचा थे और ये आपके जो ड्रतन सींग जी है ये आपके चर्खारी रियासत के राजा थे याद रखना इनकी जागीर नहीं थी इनकी जागीर मूलत नहीं थी इनको गोद लिया गया था चर्खारी रियासत की स्थापना जो है ये किस व्यक्ति के द्वारा की गई थी तो चर्खारी रियासत की स्थापना किस व्यक्ति के द्वारा की गई थी आप लोगों के आंसर C आ रहे हैं और ध्यान दीजिए C नंबर पे जगत प्रताप बिल्कुल भी आपका जगत राज आपका आंसर होना चाहिए था ठीक है जगत राज जगत प्रताप मत लगा दीजिएगा जगत राज उनका आंसर है जगत राज के द्वारा चर्खारी रियासत की स्थापना की गई थी रुद्र प्रताप नहीं इसमें हो सकता क्योंकि और्चा राजी की विक्टोरिया निम्न में से किसे कहा जाता है जो टीकमगड के राजा की तीन रानिया थी तो लड़ई सरकार गरई सरकार और हरई सरकार तीन रानिया थी तीनों ही निस्तान थी तीनों की कोई उलाद नहीं थी जब वहां के राजा ने अपने भतीजी को या अपने वनसज को गोद लेना चाहा तो इन में से आपकी जो लड़े रानी थी लड़े सरकार थी इन्होंने विद्रोह कर दिया और बुंदेला विद्रोह की समय अंग्रेजों का भरपूर सहयो किया यहां तक की रानी लक्षी वाई के खिलाप इन्होंने 1942 में सेन टुकडी ज बमसागर नर्मदा छेतर का गवर्नर निम्नमैसिक कौन था चुकि जब बुंदेला विद्रोह हो रहा था बुंदेल खंड की जो बुंदेला विद्रोह कर रहे थे तो उस समय साहगड के जो राजा बखत बली थे और उस समय ललितपूर जनपत के बानपूर जनपत के जो राजा मरदन सिंग जी थे यह अपने राज को प्राप्त करने के लिए सिंधियाओं ने चुकी ले लिया था भॉसले और सिंधिया इन पर आक्र्मर किया करते रहते थे इसलिएर राजा भकत- liberi सागर का गड़ा खोटा छेतर चाहते थे और मरदन सिंग की चंदेरी को वापस चाहते थे तो इसी वापस चाहने के चक्कर में इन लोगों ने क्या किया था अंग्रेजों का साथ दिया था इस पेसली उस समय कौन था उस समय बुंदेल खंड का बिद्रो दवाने के लिए सिलीमेन को लाया गया था तो मेजर सलीमेन आपका क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा गोबिंद गड़ जो की रीवा में हैं यहां आम अनुसंधान केंद्र भी मौझूद है निम्न में से किस राजा ने इसका निर्माड करवाया था इसके लिए का निर्माड किस राजा ने करवाया तो गोबिंद गड़ के लिए का निर्माड रघुराज सिंग के द्वारा किया गया था किसके द्वारा रघुराज सिंग के द्वारा गोबिंद गड़ के लिए का निर्माड किया गया था वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक और शेयर जरूर करते जाएं आगे बढ़त अवधेस का अंतिम रूप से यदि राजा पूछा जाया तो वो मारतंड सिंग जी थे लेकिन मारतंड सिंग जी तो क्या थे मारतंड सिंग जी राजा थे अवधेस प्रताप सिंग क्या थे तो अवधेस प्रताप सिंग जी वहां के प्रधान मंत्री निक्त किये गए थे ठीक आगे बढ़ते हैं महराजा मार्तंड सिंग ने रीवा राजी के लिए संविधान निर्माड हेतू एक संविधानेक सुधार समीति की गठन की घोशना की और इसका अध्यप्छा किसे बनाया गया तो चुकी मैं आपको पहले बता चुका हूँ इसका अध्यप्छ जो है हरीशींग गौर जी को बनाया गया जिनके नाम पर सागर विश्विध्याला का नाम हरीशींग और डॉक्टर हरीशींग और विश्विध्याला के नाम से जाना जाता है मद्रप्रदेश की दो ऐसी उनिवर्सिटी है जिनको केंद्रिय विश्विद्याला का दर्जा दिया गया है जिसमें से एक सागर की हरिशींग और उनिवर्सिटी का नाम आता है लेकिन याद रखिएगा मार्तंड सिंग ने संविधान निर्माड हेतो एक संविधानिक सुधार समीति के गठन की घोशना तो की थी लेकिन ये समीति अस्टित्तों में नहीं आ पाई क्योंकि उसके पहले ही 1947 में बिले पत्र पर हस्ताक्षर करने के वाद उनका काम क्या हो गया वो भारती संग में सामल कर लिए गए अगला प्रश्ट है हमारा भिलिसाय युद्ध किस सन में हुआ था भिलिसाय जो युद्ध है ये भीलों का हमारे भारत के शुतनतरा संग्राम में योगदान की बात है यह आप लोग देखते हैं भील जनजातियों का गौंड जनजातियों का हमारे स्वतंतता संगराम से पहले यदि हम देखें तो मुगलों से जब युद्ध करते रहे भारत की राजपूत तो भारत की राजपूतों को भी प्रवल इन्होंने अपना समर्थन दिया है इसी तरह से 1857 की करांती में बहुत सारे भीलों ने बढ़ चड़ कर हिस्सा लिया था और इसमें इनका घिल साय युद्ध जो है 1857 की करांती से जुड़ा हुआ है अगला प्रसन आप से पूछा है बगेल खंड में 1857 की करांती की सुरुवात निम्न में से किसके आगमन के पश्चात हुई थी बगेल खंड जो की रीवा का जो छेतर है न वो बगेल खंड कहलाता है बगेल खंड में 1857 की करांती की सुरुवात तब तक नहीं हुई जब तक कि जगदीजपुर बिहार में जिन्होंने कूच किया था या क्रांती का नित्रत किया था कुमर सींग ने वो बिहार से चलते चलते और विद्रोह करते करते अपनी सेना को ले करके और बगेल खंड तक नहीं आ गए तब तक बगेल खंड में कोई सुगुगाहट नहीं थी जैसे ही कुमर सींग आये वहां के बगेल खंड के राजाओं ने भी विद्रोह कर दिया तो सबसे पहले कुमर सींग आये थे बिहार से तब जाके बगेल खंड में शुरुवात हुई थी अगला प्रशन आपके सामने है नोवी एवं दसवी सताब्दियों में चेदी जनपद को किस नाम से जाना जाता था देखिए नोवी और दसवी सताब्दियों में अलग नाम से जाना जाता था और वारवी और तेरवी सताब्दियों में इसे अलग नाम से जाना जाता था आपने नोट्स को अच्छे से रीड किया होगा तो आपको ये सारे प्रशन जो है वहीं से आपको मिल जाएंगे तो नौबी और दसवी सताबदी में डाभल डभाल या डाहल के नाम से चेदी जनपद या आधुनिक जवलपुर को जाना जाता था याद रखना इसमें डाहल आपका अंसर हो जाएगा निमन मैंसे गौंड वन्सकी वह सासी का कौन थी जिसके समय अकवर ने उस पर आक्रमन किया था जो गौंड वन्सकी सासी का थी ये आधुनिक आप ये मत समझेए कि आधुनिक गौंड जन जाती की थी आधुनिक गौंड जने जाती की नहीं थी बुंदेल खंड के सुप्रसिद्ध चंदेल राज कुमारी थी ये और इनका बिवाय कहां हुगा था तो इनका बिवाय हुगा था गौंड नरे संग्राम साह के साथ तो ये आपकी रानी दुरगा बती जो है ये गौंड बंस की वो राज बहादर को इन्होंने पराजित कर दिया था आगे बढ़ते हैं और भता राज का अंतिम सासक निमन मैंसे कौन था चुकि प्रिस्टम बहुत सांदार है भता का मतलब क्या है यदि आपको ये पता होगा तो आप इसका आंसर बिलकुल आसाने शे लगा सकते हैं आप ल अगला प्रशन आपके सामने है जहांगीर जब सुलतान बना तब उसने ओर्चा का सासक किसे निक्त किया था चुकि आपको पता है कि अकवर के समय ओर्चा के सासक कौन हुआ करते थे तो मधुकर साह हुआ करते थे मधुकर साह ने अकवर के समय बिद्रोह किया था बाद मे अकवर ने उनको हटवा दिया था ठीक है और उनकी जगह पे जहांगीर ने किसी निक्त करवा दिया था तो उनकी जगह पे राम चंदर को ठीक है अकवर के समय राम चंदर को निक्त करवा दिया था लेकिन जब अकवर हटा और जहांगीर बने तो जहांगीर की दोस्ती या सं बहुत अच्छे संबन्द थे बीर सींग फेकल स्वारा जहांगीर के लिए औरचा में एक जहांगीर महल की बी स्थापना की गई थी इनके बारे में बहुत सारी चीजें हैं इन्हों ने अबल फजल की भी हत्या कर दिती क्योंकि वहां के राम چंद्र को हटा करके चंदेरी का सासक बना दिया था आगे बढ़ते हैं अकबर ने जब ओड़्शा पर आकुर्वण किया तब वहां का सासक कौन था जल्दी से आयंसा लगाते हैं चाहिए देखी जब अकबर ने आकुर्वण किया था तो अकवर के आक्रमण के समय ओर्चा राज्य के रियासत के जो सासक थे या राजा थे वो मधुकर साह थे इनके आठ पुत्र थे सबसे बड़े पुत्र जो थे वो थे रामचंद्र और मधुकर साह के बाद रामचंद्र को गद्धी पर बिठा दिया गया था तो उस समय कौन अगे बढ़ते हैं अकवर ने मध्ध प्रदेश की निम्नमे से किस किले को सौने की कुझी से खोला था यह एक क्योदंती है ऐसा किसी ने देखा नहीं है कि सौने की कुझी से खोला था या नहीं कहा जाता है क्योदंती है और दक्षण भारत का जिसे द्वार कहा जाता है बु ताज की मौत हुई थी चौदा भी प्रसव फीडा के दोरान उस किले का निर्माड अहीर राजा ने बनवाया था और उसी किले को असीरगड के किले को आसा अहीर ने बनवाया था और इसी किले को अकवर ने सोने की कुंजियों से खुला था क्योंकि दक्षन का प्रवेश द् संस्कृति इतिहास से इसे ही प्रिस्णाना है तो अच्छे से इनको याद रखना है अकवर ने मालवा के सासक बाज बहादर को पराजित करने के लिए निम्नमे से किर दो प्रमुक सेनापतियों को भेजा था अकबर ने जब मालवा के सासक बाज बहादूर को हराने के लिए दो सेना पत्यों को भेजा उसके पहले बाज बहादूर गौंड वंस की रानी दुरगाबती से हार चुका था ठीक है इसलिए उसमें दूसरे युद्ध की ताकत नहीं थी फिर भी जब आधम खान और पीर मुहम्मद खान जब युद्ध करने के लिए आगए तो कापी देर तक टक्कर दी और टक्कर के बाद में वो क्या हो गया गरिफतार कर लिया गया और इसकी गरफतारी की खवर फैलते ही इसकी जो प्रियदर्सी थी या प्रैमिका थी या इनकी जो राने थी वो थी आपकी कौन तो रानी रूप मती जिनकी रूप की चर्चा आज भी वहाँ पे मालवा में गुन गुनाई जाती है उन्होंने मृत्य को गले लगा लिया जहर योक्त हीरा खा लिया और बाद में जो आपका ये बाज बहादो था इसने भी आत्मत्या कर ली थी तो इनकी पढ़ाएंगा था आज भी मालवा में लोग गीतों की रूप में प्रचले थे सेरसाह सूरी ने मालवा का सूवेदार निमन में से किसे नियुक्त किया था चुकि सेरसाह सूरी एक बड़ा नाम है और इसके बार में आप डिटेल से समझते होंगे फिर भी बताईए सेरसाह सूरी ने मालवा का सूवेदार किसे नियुक्त किया था तो उलूग खा, सुजात खा, नूर या फिर इनमेसिक कोई ने तो सुजात खा नाम के व्यक्ति को सेरसाय सूरी ने मालवा का सूवेदार के रूप में नियुक्त किया था बावर ने चंदेरी पर आक्रमण के सन में किया था बावर ने लगातार चार आक्रमण किये थे भारत में एक पानीपत का युद्ध जो की 1526 में हुआ था एक खानवा का युद्ध जो की 1527 में हुआ और उसके बाद चंदेरी का युद्ध 1528 में हुआ और उसके बाद हुआ था घागरा का युद 1539 में तो जो चंदेरी का युद्ध था इसमें मैदनी राय को पराजित किया था बावरने 1528 में बाज बहादूर एवं रानी रूपमती के महल का निर्मार निम्नमे से किसासक ने करवाया था इस प्रस्ण में आपको कुछ डाउट हों उसके पहले में आपके डाउट कलियर करना चाहता हूँ यदि आपसे प्रस्ण ऐसा पूछा जाता है कि रानी रूपमती का महल किसने बनवाया था तो इस पेसली रानी रूपमती का महल बाज बहादूर ने बनवाया था क्योंकि रानी रूपमती का प्रतिदिन का नियम था वो हिंदू वंसत से थी ठीक है हिंदू राजकुमारी थी और इनका ये था कि वो जब तक नर्मदा की दर्सन नहीं करती है तब तक खाना नहीं खाती थी इसलिए करीब 305 फिट उची इमारत रानी रूप मती की महल का नर्माण बाज बहादुर ने करवाया था किलियर हुआ आगे बढ़ते हैं धार के किले का नर्माण निम्नमे से किस सुल्तान ने करवाया था धार का किला आपको पता है खर्बूजा महल भी वहाँ पर है ठीक है सारे महल हैं वहाँ पर तो इन में से किस ने करवाया था मुहम्मद बिन तोगलक वो सुल्तान था जिसने धार की कले को वनवाया था और खर्बूजा महल से आप पूरे धार का नजारा देख सकते हैं चंदेरी में कोसक महल का निर्माड किस सासक के द्वारा करवाया गया था कोसक महल चंदेरी में चो कोसक महल है उसका निर्माड महमूत खिलिजी के समय में किया गया था ठीक है आप लोग अंसर देते चलिए देखिए प्रस्ण जो हैं सो प्रस्ण है और हमें एक घंटे के अं पारे पास कम हैं आप लोग स्पीड से प्रश्णों के आंसर लगाते चलिए हम लाष्ट में आप सभी के स्कोर देखेंगे कि आपने कितने क्वेश्चन सही किये हैं आपके नाम लेंगे मालवा का प्रथम सुल्टान कौन था जिसने सुद्ध सौने चांदी और तांबे के सिक्के प्रसलित किये थे सबसे पहले मालवा का वो प्रथम सुल्टान कौन था जिसने सौने चांदी और तांबे के सिक्के यहां ना तो आपसे कुसाणों की बात की जा रही है ना ही हुड मेंसे किस अभिलेक से यह जानकारी प्राप्त होती है कि दमोह छेत्र पर ग्यासुद्दीन तुगलग का अधिकार था तो देखिए दमोह छेत्र का जो चीजें हैं वो दमोह से ही प्राप्त होंगी और कहीं से तो प्राप्त हो भी सकते हैं ऐसा कोई जरूरी नहीं है एरन अगला प्रसन है मुहम्मद गौरी ने गौालियर पर आक्रमण कब किया था तो मुहम्मद गौरी ने जब गौालियर पर आक्रमण किया था वो किया था ग्यारा सो पिंचानवे च्यानवे में जब वो तरायन का युद्ध जीत चुका था पत्वीराज चौहान से उसके बाद उसने धड़ाधड युद्ध करना शुरू किये क्योंकि उसकी टक्कर का कोई सुल्तान हिंदुस्तान में सेज नहीं बचा था अगला प्रस्ने वहलोलोदी ने गौालियर पर आक्रमण किया निम्नमे से किस राजा के सासन काल में चूकी आपको पता है वहलोलोदी जो है लोदी बंस का संस्थापक था सयद बंस के बाद लोदी बंस का उदभा होता है अफगान मूल का था और सयद बंस के सासक ने स्वेक्छा से अपनी गद्दी त्याग दी थी और वहलोलोदी को गद्दी दे दी थी और इस व्यक्ति ने जब ग्वालियर पर आक्वन किया उस समय कीरती पाल का सासन ग्वालियर में हुआ करता था अगला प्रशना आपके सामने आ रहा है निम्न मेंसे किस ग्रंथ की रचना राजा भोज ने नहीं की है राजा भोज परमारवंस के एक बहुत ही प्रसद राजा और इन्होंने किस जो रचना या किस ग्रंथ की रचना इन्होंने नहीं की है तो इन्होंने योग सूत्र लिखा है, यह आपको पता होगा, योग सूत्र, चारू, चर्चा, विद्या, बिनोद, यह सारे गरंथ इनके द्वारा लिखे गए हैं, लेकिन 10 रूपक नामा गरंथ की रचना इनके द्वारा नहीं की गई, अगला प्रशन आपके सामने है, नि कभी बरस की उपादी, परमारों के एक बहुती प्रसिद्द राजा थे, उनका नाम बताईए, परमारों के दो प्रसिद्द राजा हुए हैं सबसे ज़्यादा, जिनमेंसे राजा भोझ का नाम हरव्यक्ति को आता है, लेकिन दूसरे बागपती मुझ हैं, जो की दूसरे प्रमुक राजा थे और इन्हें कभी व्रस भी कहा जाता था यसो रूपाव लोक के रचैता निमनमैसे कौन थे यसो रूपाव लोक के रचैता कौन थे जल्दी से लगाईए देखिए धनिक हैं पदम गुप्त हैं दस रूपक है, तो इनमेसे कौन थे? जल्दी से आंसर लगाए, पदम गुप्त नहीं हो सकते क्योंकि इन्होंने नव साह सांख चरत की रचना की थी, धननजे भी नहीं हो सकते क्योंकि इन्होंने नहीं रचना की, इसका आंसर होगा आपका धनिक, ठीक है? धनेक ने यसो रूपाव लोग की रचना जो है की थी यहां से कुछ गिरंथों के नाम भी पूछे गए हैं तो आप लोगों की कमांड बहुत अच्छी होनी चाहिए गरंथों पर कैसे भी प्रशना आ जाए राजा भोज की उत्राधिकारी निमनमे से कौन राजा हुआ राज सांदार सा प्रसन है कि राजा भोज के बाद उनके सत्ता को सम्हालने वाला व्यक्ति कौन था कई बार एक्जाम में पूछा जा चुका प्रसन है सांदार सा प्रसन है और राजा जैसी को राजा भोज का उत्राधिकारी माना जाता है राइट आगे बढ़ते हैं राजा मु स्का सासक तेलब दुतिये को माना जाता है बागपती मुंझ निम्मे से किस बंस का राजा था बिलकु सिम्पल सा प्रोश्ट है मैं आपको बता चुका हूं दो राजा थे प्रमुक एक तो भोज राजा भोज और दूसरे थे बागपती मुंझ ये दौनों ही राजा पमारव संसके थे मालवा पर इनका सासन था और इनी के नाम पर भोपाल भोजताल से भोपाल हुआ है भोपाल का संस्थापक भी माना जाता है प्राचीन का आधुनिक में पूछा जाये तो आप गलती से भी मत लगाईएगा क्योंकि फिर आधुनिक में आपका किसको माना जाता है चल जो राजा थे उनकी अधिय काफी समय तक रहे लेकिन चंदेल बंस एक इतिना प्रतिवा संपन राजा आया जिसका नाम था राजा धंग जिन्होंने उस समय क्या किया खजुराहों के विशाल विश्णुमंदर का निर्मार किस राजा के समय में हुआ था खजुराहों के जो विशाल विश्णुमंदर का निर्मार है वो उस राजा ने करवाया था जिसने पृतिहार नरेसों को हरा करके पृतिहार नरेस किर्थी पाल को हराया था और उसके बाद उसको हारने के बाद उससे विश्णु जी की प्रतिमा भी प्राप्त कर ली थी उस विश्णु प्रतिमा को इस्थापत करने के लिए विश्णु मंदर का नर्मार करवाना जरूरी था जो की यशो बर्मन ने करवाया था ठीक है तो याद रखिए प्रतिहार नरेसों को हराने के बाद विश्णू की प्रतिमा प्राप्त की और बाद में ये सोबर्मन ने प्रतिमा को इस्थापत करने के लिए विश्णू मंदर का नर्माड करवाया धंग देव ने भी युद्ध लड़े हैं लेकिन ये अब बताईए तुमैन अभी लेक का संबंद मद्दप्रदेश के किस जले से हैं कई लोग बोलते हैं कि गवालियर से हैं कई लोग बोलते हैं गुना से हैं लेकिन गुना आपका पहले सही था लेकिन गुना जब 2003 के बाद आपके असुक नगर की रूप में विभाजित हो आतो जो तुमैन नामक एक गाव हैं वहां पर तुमैन नामक गाव में एक अभी लेक सिलालेक पराप्त हुआ था इसलिए तुमैन सिलालेक जो है असुक नगर इसका करेक्ट आंसर होगा किसी परकार का कोई कनफ्यूजन मत करना निम्न मेंसे किस अभिलेख में हरिश्वामनी द्वारा काकनाद में स्थित आरसंग को धन दान दिये जाने का उलेख प्राप्त होता है देखिए काकनाद किसका प्राची नाम था तो काकनाद कहा जाता था सांची को सांची को काकنات कहा जाता था और उस समय चो हरिश्वामनी थी उन्होंने सांची के एक आर संग को धन-दान में दिया था तो यह हमें कहां से प्राप्त होता है सांची के अविलेक से यह जानकारी हमें प्राप्त हो जाती है चली, अगला प्रस्न है स्रेश्ट्तम नगर उजेन का स्वामी किस से कहा जाता है ? तो राजा वरत हरी के छोटे भाई जिने माना जाता है उनका नाम है चंद्रगुप्त दुतिये और इन्होंने क्या किया था ? राष्ट कूचोटों को हरा दिया था और ये आपके चंद्रगुप्त दुतिये को स्रिष्ट तम नगर उज्जेन का स्वामी कहा जाता है जिसे आधुनिक रूप से तरपुरी कहा जाता है नागबंस का जो उदय है नागबंस का चली जल्दी से बताईए पहले आप तक आबाज आ रही है मेरी हलो हलो ओके चली तो देखिए नागबंस का उदय मद्ध पदेश के किन दो जिलों के मध्य माना जाता है तो नागबंस का उदय है नागबंस जो था ये आपका कहां से फैला था तो ये विदीशा से लेकर उत्तरप्रदेश के मत्रुरा तक फैला था इस बीच में मद्ध पदेश का कौनसा प्रमुख जिला आता है तो विदीशा से आप ग्वालियर इसका आंसर होगा ठीक है इसका सबसे सकती साली सासक निम्न मैंसे कौन था चहरात बंस का सबसे सकती साली सासक वो था जिसने करीब 9 से जादा युद्ध जीते हैं उसका नाम था नहपान क्या नाम था उसका उसका नाम था नहपान ये चहरात बंस के सासक थे और इन्होंने करीब 9 से जादा युद् अगला प्रश्ण है वरहूत इस्तूप का निर्माण किस वंस के सासन काल में प्रारंब हुआ था वरहूत इस्तूप जो की आपका सतना में मौजूद है इसका निर्माण किनके काल में शुरू हुआ था तो यह हुआ था आपका मौरेवंस के कारकाल में मौरेवंस के बाद सुंगबंस आता है सुंगबंस के कारकाल में यह हुआ था कि साची के जो जो इस्तूप थे वहुत इस्तूप थे उनकी रेलिंग बनाई गई थी उनके चारों और क्या बनाई गई थी आने जाने की जगह बनाई गई थी ठीक है तो सुंगबंस के सासकों म भरहुत इस्तूप का निर्मार नहीं हुआ था यह हुआ था मौरवन्स के सासन में अगला प्रशना आपके सामने मद्रप्रदेश शासन द्वारा संगीत के छेत्र में दी जाने वाली फैलोशिप कौन सी है तो संगीत के छेत्र में जो दी जाती है संगीत के छेत्र में दी ज जाती है वो है अला उद्दीन खा संगीत फैलोसिफ ये आपको दी जाती है संगीत के चेत्र में बुंदेल खंडी फाग गायन की विशय वस्तू क्या है जो फाग गायन है ये जगनिक की प्रसद्ध रचनाय है फाग ठीक है स्वरी इसुरी बुंदेल खंड के प्रसुद्ध कभी है इसुरी जिनका जन्म जो है मौरानी पुर जहासी की एक तैसिल है मौरानी पुर वहां हुआ था इन्हों ने राधा और कृष्ण की आपसी जो बारतालाप है उनको फाग गायन की रूप में प्रस्तृत किया है और य किया जाता है कर्मा बिहू नित्र जो की असम का प्रशिद्ध नित्त है भगोरिया आपकी भील जन जाती का नित्त है भगोरिया हाट लगता है अभी होली के उसर पर लगता है जाबुआ में राई बुंदेल खंड का प्रमुख लोग नित्त है तो जो बिहू है वो हमारे म बताइएंगे कि 100 प्रश्ण में से आपने कितने सही किये हैं इस चीज से ये हो जाएगा कि Unit No. 1 पर आपकी पकड़ कितनी अच्छी है भारत भवन का डिजाइन किस ने बनाया था तो चार्ल्स कोरियर वो था जिसने भारत भवन का डिजाइन बनाया था बिल्कुल सिंपल्स सा कोशन है कई बार एक्जाम में आ चुका है मद्व प्रदेश शाहित्य परिशद की स्थापना तो मद्व प्रदेश शाहित्य परिशद की स्थापना जो है वो कहां हुई थी भोपाल में हुई थी और 1954 में हुई थी 1954 में यह स्थापना जो है हुई थी निम्न में से कौन सा जिला काश्ट कला कृतियों के लिए जाना जाता है काश्ट कला काश्ट कला मतलब जो है लकडियों के उपर नकासी और लकडियों के खिलोने वगएरा नकासी करने में महारत हासल किस जिले को है तो वो है आपके सिहोर जिले को किस जिले को है सिहोर जिले को याद रखिए सिहो और जिले को अगला प्रशन है आपका मध्य प्रदेश में खराद कला से संबंधित जिलों का सही क्रम क्या है खराद कला से संबंधित जो जिले हैं उनमें सबसे ज्यादा खराद कला से संबंधित कौन सा जिला है तो सबसे ज्यादा श्योपुल करा बिलकुल राइट है आपक तब ये नंबर आपका correct हो जाएगा अगले प्रस्ण की तरह बढ़ते हैं निम्नमै से कौन सा युगुम सुमेलित नहीं है तो अटारी निर्थ जो होता है बैगा जनजाती के द्वारा किया जाता है मद्यप्रदेश की विशेश पिश्डी जनजाती है भदम ये भदम नहीं हुलकी निर्थ जो है ये हमारे मद्यप्रदेश की दक्षणी पूर्वी जिलों में निवास करने वाली मुडिया जनजाती के द्वारा किया जाता है सरहुल निर्थ जो है ये भी दक्षण पूर्वी जो जनजातियां है जो जहारखंड में विसेश कर निवास करती है उरा में किया जाता है तो छटी चित्र का चित्रांकन सिसू जन्म के छटवे दिन मद्ध्रदेश के बगहेल खंड छेत्र में रीवा पन्ना के छेत्र में किया जाता है अगला प्रस्ण है पगल्या चित्र मद्ध्रदेश के किस अंचल में बनाया जाता है और पगल्या की चित्रक का नाम भी आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं क्या है कंधरिया महादिब अच्छा कंधरिया महादिव इस वbt में आपको डाउट है चलिप अ पगल्या चित्र जो है ये मद्रप्रदेश के किस अनचल में बनता है तो पगल्या जो चित्र है वो आपके बुंदेलखंड बगेलखंड मालबा निमाड में से पगल्या चित्र भी आपके सुरी पगल्या आपके निमाड चित्र में बनाया जाता ध्यार रखना पगल्या निमाड में बनता है बगेलखंड में नहीं बनता अगला प्रस्ण है तिलंगा चित्र मद अगला पुरसन आपके सामने आ रहा है चित्रावण चित्रकला मद्वरदेश के किस अंचलकी है चित्रावण चित्रकला जो है ये किस अंचलकी है ये विसेश कर चितेरे जनजाती के द्वारा बनाय जाती है चितेरे जनजाती के द्वारा चित्रावण चित्रकला बनाय जात तो वो आपका आंसर भुंदेल खंड होगा जिरोती पूछा जाय तो निमाड में बनाई जाती है जमी पर चित्रांकन किया जाता है कोई भी तियोभार वगेरा होता है खुशी की अवसर पर बनाई जाते हैं सुरेती चित्रकला दिवाली पर आपना देखा होगा ऐसे ऐसे ब दहखा नित्र है तो दहखा नित्र कौन सी जन जाती करती है प्रश्न करती है बिलमा बिलमा जो नित है बिलमा नित ये बैगा जनजायक्ति के द्वारा किया जाता है बैगा बहुत सारे नित करते हैं बिलमा नित करते हैं परधोनी नित भी करते हैं जब उनकी लड़कियों की बारात आती है तो बारात का स्वागत करने के लिए परधोनी नित भी करते हैं राइट तो बिलमानित आपके वेगा करते हैं जगदेव के पुवारा का गायन मद्रप्रदेश के किस अंचल में होता है जगदेव का पुवारा ध्यान दीजिए जगदेव का पुवारा क्या है जब आपने देखा होगा फसल कटाई के अवसर पर फसल कटाई के मनाई जाते हैं खुसी मनाई जाती है तो उसी खुसी के उपहार में बुंदेल खंड छेत्र में जो वो रहते हैं आपके जवा रहते हैं या गेहु रहते हैं उनको बो दिया जाता है जैसे कजली तीज भी बोलते हैं उस टाइप कैसे जवा बो दी जाते हैं उनकी फसल को ले का गायन बरसात की अगवानी में या बरसात की खुसी में मालवा छेत्र में विसेश कर प्रिशलन में हैं मालवा में ये गायन गाया जाता है हीड गायन कहां पर होता है तो हीड गायन ये आपके मालवा के सासा थोड़ा बहुत मालवा में और निमार में भी चलता है ठीक है त संत सिंगा जी को क्या माना जाता था तो संत सिंगा जी बहुत बड़े संत थे और सांप का जहर इनके लिए कोई मायने नहीं रखता था किसी व्यक्ति की मिर्क्तियू सांप के जहर से नहीं हो सकती थी तो ये आपके निमार के बहुत प्रसिद्ध संत थे राइट मेगनाथ प उसे वड़े देवता है मेगनात मेगनात की लोग कुजा करते हैं उनका एक पर्व मनाते हैं किस पर्व पर सुवर की बली दी जाती है तो याद रखिएगा सुवर की बली जो है ये दी जाती है लारू काजा पर्व पर जंजातियां ये निर्ट्या करती है जंजातियां ये यहार मनाती है पहले तो लारू काजा पे सुगर का विवाह किया जाता है ठीक है सुगर का विवाह करवाय जाता है और सुगर की बली भी दी जाती है तो लारू काजा जो है आपका सुगर बली से रिलेटेड है ठीक है अगला प्रस्न है बुंदेल खंड की आविवाहत मनाती है उसी तर्ज पर मद्ध प्रदेश के बुंदेल खंड छेत्र में दो पर्व मनाया जाते हैं एक तो मनाया जाता है नौर्था ठीक है नौर्था पर्व कम मनाया जाता है तो यह मनाया जाता है आपकी कुमार में कुमार मास आता है ना जो उस समय नौर्था मनाया जाता जब देवी जी रखी होती है देवी जी की मूर्थिया रखी होती है नवरात्री के समय मनाया जाता है और मामुलिया भी उसी समय मनाया जाता है तो संजा और मामुलिया एक जैसा है मामुलिया बुंदेल खंड को संजा चलता है आपका कहां तो मालबा में और इनमें भी क्या ह लगता है बिल्कुल गलत क्योंकि ये आपके च्छतर पुर जिले के नौगाउ तहसिल में लगता चरनपादु का नमकिस्थान पर चरनपादु का मेला मकड संक्रांती के दिल दिल मद्द प्रदेश का जलियां बाला बाग हत्याकान घटित हुआ था जो की छतरपुर जले में हुआ था इसलिए मकड संकरांती के दिन लगता है 14 जनवरी के दिन लगता था इस मेले को जल्बिहार मेला कहते हैं गलत जल्बिहार मेला अलग लगता है छतरपुर में और ये मेला अलग लगता है फिसर नामक वहां के करनल ने क्या कर दिया था गोलियों का आदेश दिया था जिस कारण से बहुत सारे 37 सेनानियों की मौत हो गई थी अगला प्रस्ण है आपके सामने निम्न युग्मों में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है काना बाबा का मेला कहां लगता है तो काना बाबा का मेला होसंगा बाद में लगता है बिलकुल करेक्ट धमोनी उर्ष सावरा ये सावरा जो है ये गलत है धमोनी उर्ष जो है ये बाबा मस्तान साह अली की दरगाहे पे लगता है सागर जिले में आंसर होगा हमारा B-number बर्मान मेला गाडरवारा नरसिंगपुर में करेक्ट है जागेश्वरी देवी जी का मेला चंदेरी में लगता है सबसे बड़ा पसुओं का मेला भी कहलाता है करेक्ट है इत जिमा नामक धार्मिक समागम का आयोजन कहा होता है तो इत्जिमा नामक जो धार्मिक समारो होता है वो इत्जिमा समारो भोपाल में मनाय जाता है करेक्ट असोक नगर जिले में किस स्थान पर पसू मेले का आयोजन किया जाता है असोक नगर जिले में किस स्थान पर पसू मेले का आयोजन किया जाता है ठीक है न तो जागेश सुरी देवी का मेला चंदेरी में लगता है वहीं पर उसी को आप क्या पसू मेले का आयोजन भी आपके असोक नगर के चंदेरी में होता है अगले प्रश्ण की तरह बढ़ते हैं भगोरिया उत्सव का आयोजन किस लिए होता है किस लिए पूछा है कहां नहीं भगोरिया उत्सव कहां होता है जाबुआ में होता है धील जनजास्री का प्रस्द नित है और इस मेले में युबक और युवतियां आते हैं और इसका मु बाग जाते हैं पर उनकी पंचायत में उनको फेस होना पड़ता है उनका साधी या विवाह जो है कर दिया जाता है या फिर पान की जग गुलाल लगाने का भी रिवाज है दोनों ही रिवाज यहां पर प्रिशलित हैं तो यह आपके जीवनसाती के चैन के लिए होता है रतन् यहां से 20 प्रशनों की यात्रा और हमारी सेस है तो बने रही है आप लोग और लाश्ट में मुझे यह जरूर बताईए कि आपने कितने प्रशन जो है सही किये हैं अगला प्रशने वह त्योहार जिसमें सरवादिक बाल विवाह होते हैं सबसे ज़्यादा बाल विवाह किस पर होते हैं तो देखि आखा तीज निर्जा घरल्या दसहरा ठीक है दसहरा पर तो विवाह होते नहीं है घरल्या पर जो होता है वह ऐसा होता है कि जब किसोरिया जब नौरता मामूलिया संजा जैसे कारिकरम 9 दिन तक 17 दिन तक करती हैं उसके बाद में एक वह बड़ा सा घड़ा रख लेती हैं अपने सर पर उसमें छेद कर लेती हैं और घरगर जाके पैसे या अनाज एकत्रत करती हैं वो घड़ा लिया उसमें विवाय का कोई मतलब नहीं है ठीके इसी परकार नीर्जा आखा तीज जो है इसको कई जगे पे क्या कहा जाता है तो इसे अक्षै त करतिया भी कहा जाता है और आखा तीज के दिन सबसे ज़्यादा बाल विवाय होते हैं कि सोरिया बर्गत के पेड़ को पूजने के लिए जाती है इस समय अगला है अमारा प्रशन निम्र रचना वर रचनाकारों से संबद्ध नहीं है सत्थ पुडा के घने जंगल ठीक है तो सत्थ पुडा के घने जंगल भवाने प्रशाद मिश्र हिम तरंगरी माखनला चतुरवेदी त्रिधारा पदमाकर यह थोड़ा से यहां स्पेस देना था त्रिधारा पदमाकर और कासी बाल कृष्ण सर्मा नवीन तो यह कासी जो है बाल कृष्ण सर्मा नवीन की नहीं है स्वरी त्रिधारा पदमाकर की रचना नहीं है इन रचनाओं को ध्यान से देखिए सत्पड़ा के घने जंगल तो आपने पड़ा होगा सत्पड़ा के घने जंगल उंगते अनमने जंगल घुसना पाए हवा जिसमें ठीक है तो यह आपके किसके भवाने प्रशाद मिश्र आके हिम तरंगडी मांखनलाल की प्रशद यह दो तो पता है त्रिधारा पदमाकर की नहीं है सागर के थे पदमाकर और इनकी रचना नहीं है ठीक है अगला प्रशन है निम्न में से कौन सी रचना मांखनलाल चतुरवेदी की नहीं है और मांखनलाल चतुरवेदी की नहीं है आपका अंसर क्या होगा मुकुल इनकी रचना नहीं है अगला प्रशन है निम्नबै से कौन सी रचना पदमा करकी नहीं है कौन सी रचना पदमा करकी नहीं है तो इसमें से जगत बिनोद राम रसायन गंगा लहरी और प्रवोध साथा तो देखिए पदमा कर जो की सागर के थे उनकी रचना जगत विनोथ, राम, रसायन, गंगा, लहरी, तीनों ही रचना यहीं हैं लेकिन प्रवध, साथा जो रचना यह वो इनकी नहीं हैं। तो माखन लाल चतुरवेदी का जन्म भूमी और कर्म भूमी में काफी डिफ्रेंस है इनकी जन्म भूमी जो है ये बावई खुसंगाबाद में पड़ती है बावई वहाँ पे इनका जन्म हुआ लेकिन कर्म भूमी इनका रहा है क्या तो कर्म भूमी रहा है इनका खंडवा तीनों ही इनी की रचनाएं हैं अगले प्रशन की तरह बढ़ रहे हम रानी नागफनी की कहानी रानी नागफनी की कहानी तो पुरे बहुत जगए बिख्यात है मतलब भारत में तो है ही है अन देशों की लोग भी पढ़ते हैं रानी नागफनी की कहानी ये किसकी है हरी शंकर परसाई की प्रसद्र रचना है अगला प्रसन है मदप्रदेश में सरवाधिक बोली जाने बाली भासा कौन सी है कौन सी है बोली जाने बाली भासा नहीं सौरी बोली भासा और बोली में डिफरेंस है भासा में साहित भी होता है इसका छित भी विस्तित होता है बुंदेल ब्रज बोली जाती है कहाँ पे केबल और केबल भिंड मुरेना गौलियर तीन जिलों में बाकी नहीं बोली जाती है बुंदेल खंडी का छेत्र जो है विस्तृत है जबलपुर सागर से लेकर के पूरा बुंदेल खंड का एरिया आ जाता है और यहां तक की पुर्वोतर में बालागार तक में भी ये बोली जाती है अगला प्रशन आपके सामने है मद्र प्रदेश में सरवाधिक निम्न मैंसे किस जिले में ब्रिज भासा नहीं बोली जाती है तो ब्रिज भासा कहां कि मतुरा की है भासा ब्रिज भासा तो मतुरा से हमारे लगे हुए जो छेत्र प 89 नंबर है मद्रप्रदेश की मुख्य बोलियों में से कौन सी सामिल नहीं है मद्रप्रदेश की मुख्य बोली कौन सी है बुंदेली तो सबसे बड़ी बोली है बगेली भी हमारे यहां बगेल खंड में बोली जाती है निमाडी निमाड में बोली जाती है लेकिन भोचपुरी तो बोली जाती है बिहार में ठीक है हमारे मद्रप्रदेश में भोचपुरी नहीं बोली जाती है आप ऐसा दिमाग मत लगा ना कि कहीं कोई बिहार का दो चार व्यक्ति रहते हों वो भोचपुरी बोल दें तो आप बोलें कि यहां भी बोली जाती है वो बिहार की भासा है हमारे यहां उसकी कोई भी ज्यादा नहीं चलती है वो चली यहां से दस प्रश्णों को हम पढ़ रहे हैं और दस प्रश्णों के बाद हम आपका स्कोर जानने की कोशिस करेंगे आपने कितने कोश्चन सही किये है उर्मिला किसकी रचना है जल्दी से चकित है दुख हरिशंकर प्रशाई की बहुत अच्छी रचना है ये सोरी भवानी प्रसाद मिश्रकी किसकी रचना है भवानी प्रसाद मिश्रकी है चकित है दुख गजानन माधव मुक्तिवोध की रचना का नाम बताईगे गजानन माधव मुक्तिवोध की रचना जो है व एक लेकिन कोड़ बंड़ जाती जो बाला घाखर दाशिक और विस बपारा पिछ उप्स Amate सत्त नारायन जटिया किसे संबंदित हैं सत्त नारायन जटिया साथ बार से ज्यादा सांसद रह चुके उज्जेन के छेत्र से जालो उज्जेन छेत्र से रिलेटिड हैं और साथ बार से ज्यादा ये सांसद भी रह चुके हैं भारती जनता पारिटी में ये सामल है 180 में पहली बार इन्होंने लोकसभा का चनाव लड़ा था और तबसे इन्होंने साथ बार संसत के रूप में कार किया है तो मद्द प्रदेश की बड़ी विभूती है राज्यसभा संसत के रूप में भी कार कर चुके हैं लेकिन यहां पे आपको आज़र देना है तो को अभिशेक बच्चन की मां है एश्वरिया राय बच्चन की सासो मां है ठीक है तो इनका जन्म जो है मद्दप्रदेश के किस सहर में हुआ था बहुत सांदार सा प्रस्ण है ध्यान दीजिए जल्दी से आंसा लगाए इंदौर भोपाल जबलपुर ग्वालियर तो जबलप में हुआ था निम्न मैंसे किसे तानसेन सम्मान नहीं मिला है तानसेन सम्मान जिसमें दो लाक रोपे दिये जाते हैं संगीत के छेत्र में सम्मान जो है तुलसी सम्मान के साथ ही अस्चित्त में आया तेरासी चौरासी में और गंगुबाई कुरदाकर को मिल चुके है भीम मद्र प्रदेश के किस रंग कर्मी को वर्स 2007 में फ्रांस का प्रतिष्ठित सम्मान आफिसर ओफ दा आर्डर ऑफ आर्ट्स एंड लेटर्स से नवाजा गया था इनमें से कौन से वो व्यक्ति थे जल्दी से बताए इसके बाद एक ही प्रश्ठिकेबल सेस है तो किसे 2007 में इत अगले प्रस्ण की तरह बढ़ते हैं निम्र में से मद्र प्रदेश की किस महिला को हूस्टन विश्वद्यालाय टेकसास अमेरिका का प्रशिडेंट और एवं चांसलर नुक्त किया गया है करेंट का कुरूश्चन भी इसमें सामेल कर लिया गया है ठीक है कौन है तो वो है आपकी रेंडू खाडोड नीम्र में को मद्र प्रदेश की हूस्टन विश्वद्यालाय टेकसास अमेरिका का प्रशिडेंट एवं चांसलर के रूप में नुक्ती की गई है ध्यान रखना कौन सी हूस्टन विश्वद्यालाय टेकसास Amêrka का चंसलर और प्रेसिडेंट की रूप में किसको निफ्टिया गया है रेंडू खटोड को मद्ध प्रदेश की किस महिला को युबा बैग्यानिक पुरुसकार से नवाजा गया है ये भी महत्पूर पुरुष्ण है और आंसर लगाई ये जल्दी से रोहिडी भमर किनन सेखर कामिनी शर्मा या सुलेखा कु हमारी तो इन में से किसे आपका जो युबा बैग्यानिक का दरजा दिया है तो वो रोहिणी भमर को जो है युबा बैग्यानिक का दरजा दिया गया है अब सभी लोग जितने भी देख रहे हैं सभी वीडियो को लाइक करें वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके ये जरूर बताएं कि आपने कितने क्वेश्चन सही किये हैं हम आपके कमेंट का जवाब देना चाहते हैं जल्दी से बताईए आप लोग और ये बताईए क्वेश्चन कैसे थे क्वेश्चन कैसे थे चले जल्दी से बताईए दिलीप जी बताईए रिया चतुरवेदी संजीब हैं रविंद रमाली हैं अजय सिंग हैं काफी लोग हैं तो जल्दी से आप लोग बताईए क्वेश्चन कैसे लगे हैं आपको आपने स्कोर कितना किया है क्लास कैसी रही को टाइप करके comment box में लिखना है जब हमारी class जो है upload हो जाए उसके बाद आप comment करके हमें बता सकते हैं बहुत सांदार class रही thank you thank you चली pdf आपको उपलब्ध करवाएंगे बहुत जल्द उपलब्ध करवाएंगे एक से दो दिन का भी समय नहीं लगेगा मैं यहां बोल रहा की pdf आपको तुरंत ही उपलब्ध हो जाएगी चली तो अब हम आपसे मिलते हैं आपसे next class में और next class में हम क्या पढ़ेंगे ये भी हम आपको बता देते हैं तो next class में आज की class में हमने क्या पढ़ रहे थे आज की class में हमने मध्यप्रदेश की संस्कृति शाहित की चर्चा का नबर के आना है unit number 2 को एक बार रिवाइस कर लेना है तो सो क्वेशन आपको लगाना है आप कितने सही कर पा रहे हैं उसे साफ से UP का 72 आपका सालनी विद्वाद बहुत्तर क्वेशन सई किये हैं 1622 यूनिट हम आपके cover करवाने वाले हैं तो यूनिट नमबर आज हमने cover की है इस वीडियो को सभी मित्रों तक share कर दो ताकि कल की class में सभी मित्र आपके उपस्तित हो सके और हमारी class जो है 6 बजे से 7 बजे 7.30 बजे तक चलेगी 6 बजे से 7 बजे तक हमने एक गंटे में show question cover किये हैं बहुत ही सांदार class रही है चलिए मिलते हैं आपसे कल की class में unit number 2 के साथ वीडियो पसंद आया है तो सभी मित्रों तक share करें like करें और comment करके बताएं question कैसे लगी जै हिन जै भारत